Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में यस वो फेज आ चुका है जहां पे DISBELIEF जो है वो काफी रिटेल इन्वेस्टर के माइंड में आ चुका है। काफी रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे डीसीए करने की तो छोड़िए, वो यहाँ पे प्लानिंग कर रहे हैं कि कब वो एग्जिट करें फ्रॉम the cryptocurrency market. काफी ऐसे इन्वेस्टर्स भी हैं जिन्होंने अच्छे खासे क्रिप्टोज परचेज कर रखे, बट उनका ओवरऑल पोर्टफोलियो जो है वो आज डाउन चल रहा है because market में क्रैश खत्म ही नहीं हो रहा। बट क्या ये चीजें जो हैं वो पास्ट में हो चुकी है? जहां पे हम बिटकॉइन को देखते हैं तो यस डेफिनेटली वहां पे उतना मेजर फॉल देखने को नहीं मिला, but as soon as we come to the altcoins, well वो मेजर शेक आउट जो है वो मार्केट में नजर आ रहा है। एक रिटेल इन्वेस्टर पैसा डालना तो चाहता है, बट वो ये सोच के नहीं डाल पा रहा कि मार्केट में अगर और क्रैश आया तब क्या होगा हमारी इन्वेस्टमेंट्स का। इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। फ्यूचर क्या होल्ड करता, that is the biggest question. Future में क्या चीजें हो सकती हैं, क्या प्ले आउट हो सकता है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या मार्केट जो है वो अपने आप को रिपीट कर रही है। अगर मार्केट अपने आप को रिपीट कर रही है तो कौन सी वो डेट है जहां से हम लोग वो पैराबॉलिक मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं from this cryptocurrency market, जहां पे आज के टाइम में DISBELIEF है, वहीं पे फोमो आने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। क्यों हम ये कह रहे हैं, क्या सारी चीजें हैं, इसके लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में एंड बात करते हैं रिगार्डिंग the months जहां से हम लोग वो पैराबॉलिक मूव जो है वो मार्केट में एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 2.09%। बात करें अगर टोटल मार्केट कैप की, that is $2.36 trillion. Dominance की बात करें, बीटीसी का dominance is 54.8%, ETH dominance is 17.9%। Dominance जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, that is why we tell you every time क्या यहाँ पे डोमिनेंस चल रहा है। बात यहाँ पे करें बिटकॉइन को लेके, लास्ट 24 आवर्स में it is down 0.83%, Ethereum on the other hand is down 3.15%। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं रिगार्डिंग बिटकॉइन। क्या बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे रिपीट कर रहा है हिस्ट्री को? Because remember जब हम बेयर सीजन में बैठे थे हम लोगों ने हमेशा बात करी, अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करेगी तो डेफिनेटली हम लोग काफी अच्छा पैसा कमाएंगे from the cryptocurrency market. Well वो डेफिनेशन आज के टाइम में काफी लोगों के माइंड में चेंज हो चुकी है, बट यहाँ पे क्या चीजें हो रही हैं करंटली वो जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एंड उसी के साथ साथ क्या ये चीजें पास में हो चुकी है, अगर हो चुकी है तो क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं? Because remember future किसी ने भी नहीं देखा। हम जो यहाँ पे बातें करते हैं वो बात करते हैं हिस्ट्री को लेके। हिस्ट्री यहाँ पे प्ले आउट हो रही है एंड वो हम मानते हैं। लास्ट 1 मंथ की अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो कोई खास ज्यादा मूवमेंट यहाँ पे शो नहीं हुई है। Yes it is down 1.91%। Last 1 year की बात छोड़ें, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें from almost starting of this year, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें मार्च से लेके अभी तक बिटकॉइन में वो मूवमेंट शो नहीं हुआ है। ये एक वो फ्रस्ट्रेशन लेवल है जो यहाँ पे क्रीपन हो रहा है रिटेल इन्वेस्टर के माइंड में।
And more importantly so because यहाँ पे बिटकॉइन जो है वो अपना एक नया ऑल टाइम हाई बना चुका है बिफोर बिटकॉइन हाल्विंग। लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन आना स्टार्ट हो चुका है, क्या यहाँ पे जो बुल सीजन है वो खत्म हो चुका है, क्या यहाँ से बिटकॉइन जो है वो फॉल करेगा, क्या यहाँ पे ऑल्ट कॉइन जो है वो फॉल करेंगे। ऑल्ट कॉइन्स तो यस यहाँ पे फॉल हो रहे हैं, बट क्या यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स में वो पैराबॉलिक मूव देखने को अब मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा जिसकी उम्मीद हम लोग कर रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं बिटकॉइन को लेकर and then we will talk about the altcoins. Well, इस चीज को जानने के लिए चलते हैं पास में 11th of May 2020, एक ऐसा टाइम जहां पे प्रीवियस बिटकॉइन हाल्विंग हुई थी। उस साल में क्या हुआ था बिटकॉइन के प्राइस के साथ, यहाँ पे आप देख सकते हो 11th of May 2020 में बिटकॉइन का price was somewhere around $9,000 and ये प्राइस में बिल्कुल भी मूवमेंट शो नहीं हुआ till the month of July. Yes, July जो है वो एक ग्रीन फेज जरूर यहाँ पे दिखाया उसने, बट ये जो सारा का सारा प्रॉफिट यहाँ पे जुलाई में आया था वो चला गया in the month of September. And yes, September से लेके अक्टूबर तक अगेन जो मार्केट जो है वो एक बोरिंग फेज में आगे बढ़ते रही। But what happened after October, वो पैराबॉलिक मूव जिसका हम सब लोग बात करते हैं, वो पैराबॉलिक मूव जिसकी वजह से बिटकॉइन ने अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाया ऑफ $65,000। वेल, ये अचीव हुआ बिटकॉइन में एंड यस वो अचीव हुआ यहाँ पे in the month of April 2021। यहाँ पे सितंबर 2020 से लेके अप्रैल 2021 was the green phase for bitcoin. यहाँ पे हम ऑल्ट कॉइन्स की अभी बात नहीं कर रहे हैं, ऑल्ट कॉइन्स में भी अभी आएंगे, बट ये जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट इसीलिए है because ये चीजें जो है वो मार्केट में प्रीवियसली भी हो चुकी है एंड that is why हम लोगों ने यहाँ पे चार्ट्स ओपन करे। मई ऑफ 2020 वहां से लेके अगर हम बात करें जुलाई ऑफ 2020, वेल ये एक बोरिंग फेज जो है वो मार्केट ने तब भी दिखाया था, वही बोरिंग फेज जो है वो मार्केट अभी भी दिखा रही है। I am sure बहुत सारे ऐसे रिटेल इन्वेस्टर होंगे जो मार्केट से बाहर जाने की कोशिश कर रहे होंगे, एग्जिट स्ट्रैटेजी जो है वो प्लान कर रहे होंगे कि यार मार्केट में प्रॉफिट तो दिख नहीं रहा है, जो भी हमें फायदा हो रहा है या जो भी हमें लॉस हो रहा है यही बुक करके हम लोग मार्केट से बाहर चले जाते हैं, because एक DISBELIEF जो है वो हमारे माइंड में क्रीप इन हो चुका है। आप माने या ना माने, यहाँ पे काफी लोग जो है वो एक DISBELIEF में है कि इस बार हमें एक बुल सीजन देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे अगर हम हिस्ट्री को चेक करते हैं तो सितंबर एंड अक्टूबर ऑनवर्ड्स हम लोगों को एक ग्रीन फेज दिखना चाहिए in the price of bitcoin. यहाँ पे याद रहे हम लोग बिटकॉइन की अभी बात कर रहे हैं, ऑल्ट कॉइन्स में भी अभी आएंगे थोड़े टाइम के बाद, बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट बिटकॉइन इसलिए हो जाता है because that is the entry point. वहां पे सबसे ज्यादा पैसा जो है वो इनफ्लो आता है and then it gets transfer to the top altcoins. वहीं से बात होती है फिर alt season की, जहां पे वो लो कैप क्रिप्टोज, वो डर्टी crypto जो आप लोगों ने परचेज कर रखे हैं या हम लोगों ने परचेज कर रखे हैं, उनका वो पैराबॉलिक मूव देखने को मिलता है। एंड ये हम क्यों कह रहे हैं, अभी हम लोगों ने यहाँ पे पास देखा और बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे सितंबर अक्टूबर ऑनवर्ड्स बढ़ना स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे अगर हम लोग इसको कंपेयर करें विद इथीरियम, इथीरियम में क्या चीजें हुई 11th of May 2020, remember ये वही टाइम है जहां पे हमने बिटकॉइन हाल्विंग देखी थी।
वहां पे इथेरियम का प्राइस वाज समवेयर अराउंड $200। वहां से लेके ऑलमोस्ट जुलाई एंड तक यहाँ पे प्राइस वाज $239। एंड ये अब हम इथेरियम की बात कर रहे हैं। इथेरियम उसके बाद यस डेफिनेटली यहाँ पे पंप हुआ, it came to somewhere around $483, but उसी के साथ साथ ये वापस नीचे आया। रिट्रेसमेंट हम लोगों ने यहाँ पे देखी and it came down to $346। Eventually Ethereum का प्राइस यहाँ पे इंक्रीज हुआ एंड इथेरियम का यहाँ पे प्राइस पहुंचा टू समवेयर अराउंड $4,000, जो कि अभी करंटली इसका ऑल टाइम हाई है। उसके बाद यस एक बेयर मार्केट जो है वो मार्केट में स्टार्ट हुई। रिमेंबर यहाँ पे सारे क्रिप्टोज एक साथ रन करना स्टार्ट नहीं करते and that is the most important point जो आप लोगों को पता होना चाहिए। यहाँ पे अगर हम सोलाना की भी बात करें एंड ओवरऑल चार्ट खोले तो यहाँ पे आप देख सकते हो in the month of May हम लोग बैठे थे समवेयर अराउंड $44। उसके बाद सोलाना का प्राइस यहाँ पे फॉल हुआ and it came down to almost $23। अब ये वो टाइम जोन है जहां पे सब लोग ये मान के चल रहे थे कि सोलाना जो है वो खत्म हो चुका है, सोलाना में अब वो पीक देखने को नहीं मिलेगा। But what happened after that, Solana का प्राइस यहाँ पे पंप करना स्टार्ट हुआ and it reached its previous all time high of $258। अब ये चीज जो है वो मार्केट में प्रीवियसली हो चुकी है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम अपने माइंड से बना के आपको बता रहे हैं। ये सारी चीजें जो है वो चार्ट्स में ऑलरेडी है। यहाँ पे हम चाहे कार्डानो की भी बात करें, Cardano one of the crypto जो सबसे ज्यादा फ्रस्ट्रेट करता है अपने इन्वेस्टर्स को, सबसे एंड में मूव करता है, एक ही महीना मूव होता है बट काफी अच्छे रिटर्न्स ये देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो not until the start of 2021 ADA ने मूव करना स्टार्ट करा। 2021 की जनवरी में जो है ADA ने यहाँ पे मूव करना स्टार्ट करा एंड इसने अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाया in the month of September. यहाँ पे आप देख सकते हो इसने यहाँ पे टच करा था somewhere around $3.10 in the month of September of 2021। So yes, ये चीजें जो है वो पास में हो चुकी है। I am pretty sure यहाँ पे आप लोग अभी नर्वस हो रहे होगे, यहाँ पे अभी आप लोग डर रहे होगे, DCA करना तो छोड़िए, यहाँ पे आप लोग सोच रहे होगे क्या और पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए in the crypto currency market. मैं यहाँ पे थोड़ा अलग सोच रहा हूँ। मैं यहाँ पे ये सोच रहा हूँ कि मेरे पोर्टफोलियो में कौन कौन से क्रिप्टोज हैं, वो crypto जो लास्ट 90 डेज में सबसे ज्यादा फॉल हुए हैं, क्या मैं उनको और परचेज कर सकता हूँ। वेल, ये थॉट प्रोसेस जब भी आप लोग लेके चलते हैं कहीं ना कहीं आप लोग राइट टाइम में इन्वेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे अगर हम लोग एवैक्स की भी बात करें, एवैक्स भी यहाँ पे 2021 के स्टार्टिंग तक बिल्कुल भी मूव नहीं हो रहा था एंड यस उसके बाद इसने एक मूवमेंट जो है वो शो करना स्टार्ट करा। Not until November of 2021 यहाँ पे एवैक्स ने अपना नया ऑल टाइम हाई बनाया। नवंबर ऑफ 2021 एवैक्स यहाँ पे पहुंचा $146। तो यस, ये मानना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पे अलग से परफॉर्म करते हैं एज कंपेयर टू बिटकॉइन। आज के टाइम में लोग परेशान इसलिए हैं क्योंकि बिटकॉइन यहाँ पे फिर भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है, बट ऑल्ट कॉइन्स की हम लोग बात करें वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे, चाहे हम यहाँ पे उसको कंपेयर करें इथीरियम के साथ भी।
बिटकॉइन जहाँ पे एक नया ऑल टाइम हाई बना चुका है, यस वो बना के वापस से नीचे आया। इथीरियम अभी तक अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई को ब्रेक नहीं कर पाया। एक DISBELIEF जो है वो काफी लोगों के माइंड के अंदर है। बट यस, अगर आप लोग यहाँ पे हिस्ट्री पढ़ते हैं, अगर आप लोग यहाँ पे चार्ट्स पढ़ते हैं एंड हिस्टोरिकल चार्ट्स पे आप लोग भरोसा करते हैं, तो यहाँ पे बहुत क्लियरली हमें नजर आता है कि आने वाले कुछ महीने थोड़े और बोरिंग हो सकते हैं फॉर the market. And यही चीज हम लोगों ने बात करी थी जब हमने प्रीवियसली रेक्ट कैपिटल का ये चार्ट देखा था। अगर हम यहाँ पे रेक्ट कैपिटल के एक नए ट्वीट में आए, यहाँ पे ये बोलता है हिस्ट्री हैज रिपीटेड, एंड हम लोगों का भी ये मानना है हिस्ट्री जो है वो अपने आप को रिपीट कर रही है। बट एक रिटेल इन्वेस्टर जो मार्केट में एंटर कर रहा है उसको ये लगता है कि उसने आज पैसा डाला है तो कल से यहाँ पे CRYPTO MARKET जो है वो परफॉर्म करना स्टार्ट कर जाए, उसके वो $100, उसके वो $1000 फटाफट यहाँ पे $1 मिलियन पहुंचे एंड वो लोग मार्केट से प्रॉफिट बुक करा के बाहर निकल जाए। वेल, मार्केट में अभी भी टाइम है, मार्केट में पेशेंस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले करेगा। अगर आप लोग यहाँ पे सेलिंग करते हैं अपने क्रिप्टोज को, वेल वो आपकी कॉल रहेगी, यहाँ पे कोई भी आपको फोर्स नहीं कर रहा to do anything because we are not your financial adviser. But यहाँ पे हम लोग एब्सोल्युटली कुछ भी नहीं कर रहे। अगर हम लोग यहाँ पे DCA नहीं कर पा रहे तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे सेलिंग तो नहीं कर रहे हैं अपने क्रिप्टोज को लेके, because जो भी क्रिप्टोज में हमने इन्वेस्टमेंट्स कर रखी है we are quite confident about those cryptos. यहाँ पे अगर हम रेक्ट कैपिटल का एक और ट्वीट देखें तो यहाँ पे ये बोलते हैं history has repeated, the recent rejection from the range high of the reaccumulation range is not out of the ordinary. And ये ही चीजें जो है वो पास्ट में हो चुकी हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। हिस्ट्री जो है वो अपने आप को रिपीट कर रही है, बट एक रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे वो मानने को ही तैयार नहीं है कि हम लोग कभी ये ग्रीन बॉक्स में एंटर करेंगे। वेल, अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती है तो डेफिनेटली हम लोग ग्रीन बॉक्स में एंटर करेंगे। आप शायद आज क्रिप्टोज को सेल ऑफ कर सकते हैं, बट यहाँ पे आपके अंदर फोमो डेफिनेटली आएगा, because you know कि क्रिप्टोज कैसे परचेज कर रहे हैं। जैसे ही बिटकॉइन यहाँ पे $100,000 क्रॉस करेगा, you might be the first person to come back into the cryptocurrency market. But yes, वहां तक काफी देर हो चुकी होगी। स्पेशली जहां पे हम लोग बात करते हैं टॉप ऑल्ट कॉइन्स की, वेल उनका जो मार्केट में फॉल आज के टाइम में देखने को मिल रहा है उसके पीछे कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है पूरी मार्केट में। We have tried to research about it, यहाँ पे कोई भी स्पेसिफिक रीजन जो है वो नजर नहीं आ रहा। यस, कुछ लोग यहाँ पे बात जरूर कर रहे हैं कि FOMC जो है वो इंटरेस्ट रेट कम करने को ही तैयार नहीं है, शायद इस वजह से यहाँ पे फॉल देखने को मिल रहा है। कुछ लोग यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि यार जो ETFs आए हैं उसमें तो खाली लोग बिटकॉइन को परचेज कर रहे हैं, जो एसेट मैनेजर्स हैं वो खाली बिटकॉइन को यहाँ पे परचेज कर रहे हैं, इथीरियम को तो वो अभी परचेज ही नहीं कर रहे। इथीरियम का ETF जो है वो अप्रूव हो चुका है, but why are they not purchasing it? Well, Ethereum का एक और फॉर्म भरा गया है जिसके अकॉर्डिंगली यस जुलाई ऑनवर्ड्स यहाँ पे एसेट मैनेजर जो है वो इथीरियम को भी परचेज करेंगे। एंड ये हम सब लोग जानते हैं इथीरियम का इकोसिस्टम यहाँ पे काफी ज्यादा बड़ा।
So that is what my take is. मेरा कहना यहाँ पे यह है कि सितंबर एंड अक्टूबर वो महीना हो सकता है जहां से हम लोग बिटकॉइन के प्राइस में एक पंप जरूर देख सकते हैं। डेफिनेटली वो एक जोन जरूर रहेगा जहां पे मैं बहुत इंटरेस्टेड होऊंगा, आइदर सितंबर और अक्टूबर, जहां पे ये दोनों मंथ जो है वो बहुत क्रूशियल रहेंगे फॉर अस टू डिसाइड कि क्या मार्केट में वो पैराबॉलिक मूव आ रहा है या नहीं आ रहा। अक्टूबर एंड तक अगर वो मूव शो नहीं होता, डेफिनेटली हमारी स्ट्रैटेजी जो है वो चेंज होंगी। बट तब तक मार्केट अगर इसी लेवल्स में रहती है, बिटकॉइन स्पेशली अगर 60,000 to 70,000 dollars के जोन में रहता है, I will be more than confident कि मार्केट में वो पैराबॉलिक मूव आने वाला है। Because अगर मार्केट में इतनी नेगेटिविटी है, मार्केट में लोग इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, मार्केट में इतना बड़ा DISBELIEF है एंड उसके बाद भी बिटकॉइन यहाँ पे वो जोन को पकड़ के बैठा हुआ है, that means only one thing, जो यहाँ पे होल्डर्स हैं वो यहाँ पे होल्ड करते हुए चल रहे हैं बिटकॉइन को। They are not ready to sell it. In fact अगर वो सेलिंग भी कर रहे हैं तो कोई और उसको परचेज कर रहा है। यस, ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पे परफॉर्म करते हैं थोड़े टाइम के बाद, बिटकॉइन के थोड़े टाइम के बाद यहाँ पे ऑल्ट सीजन आता है, बट वो ऑल्ट सीजन भी यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली जनवरी ऑफ 2025 में हमें देखने को मिल सकता है, अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करती है। रिमेंबर, इस साइकिल में हम लोग काफी अर्ली है एंड ये हमने प्रीवियसली भी डिस्कस करा था, जहां पे हमने बात करी थी अप्रॉक्सीमेटली 160 टू 180 डेज अर्ली है इन दी साइकिल। अगर वो प्ले आउट होता है तो डेफिनेटली हम लोगों को वो पैराबॉलिक मूव थोड़ा जल्दी देखने को मिल सकता है। But overall side the peak of the bull season should come in the year 2025। Yes, 2024 के एंड में हमें वो मूव देखने को मिल सकता है। बट जैसा कि हम लोग हमेशा बोलते हैं, एक मूव के बाद वो एक बोरिंग फेज भी आता है, वो हमने यहाँ पे देखना पड़ेगा। एवरी बुल सीजन यहाँ पे वो एक ग्रीन कैंडल सीधा नहीं जाती टू your targets, वहां पे काफी बार आपको रेड कैंडल्स भी देखने को मिलेगी and yes, you should be prepared for it. So yes, अगर आप लोग अभी तक कॉन्फिडेंट नहीं हो for the cryptocurrency market, that is your call. मैं यहाँ पे अपने क्रिप्टोज को सेल ऑफ नहीं कर रहा हूँ, because I know history जो है वो अपने आप को परफेक्टली रिपीट कर रही है। यस, वो DISBELIEF जो है वो रिटेल इन्वेस्टर के अंदर आ रहा है, वो कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मार्क जो है आज के टाइम में एक रिटेल इन्वेस्टर पूछ जरूर रहा है कि क्या हो रहा है मार्केट में। बट जहां पे आप लोग हिस्ट्री देखते हैं, जहां पे आप लोग पास्ट परफॉर्मेंसेज देखते हैं, वहां पे ये सारी चीजें ऑलरेडी हो चुकी हैं। And yes, that is why I am so confident. आप लोगों के क्या थॉट्स हैं इसको लेके नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.